तीन चीजें जो आप हमेशा भूल जाएं पहली चीज, कुछ भी बुरा आपके साथ किसी ने किया है, उसको भूल जाएं आप जिस extent से दूसरे इंसान को माफ करेंगे, उसी extent से गौड भी आपको माफ करेगा forgiveness एक बहुत बड़ी quality है, इसको अपनी जिन्दिकी में लगाईए दूसरी चीज, आपने कुछ भी अच्छा किसी के लिए किया है, आप उसको भूल जाएं अगर आप ये याद रखेंगे, कि आपने किसी के लिए कुछ अच्छा किया है, तो वो आपको proud में भर देगा जो भी God ने, उसके अंदर बक्षी है, ultimately जो भी होता है, वो भगवान की वज़े से ही होता है, हम जो भी अच्छा करते हैं, वो भगवान ही हमसे कराता है तीसरी चीज़, डर, जो आपके best देने के बीच में आते हैं, हमने देखा है, जो इनसान डरता है, उसकी आत्मचवी बहुत कमजोर हो जाती है, और वो अपनी शमताओं को पहचान नहीं पाता, और वो best results नहीं दे पाता, और अपना best नहीं दे पाता, जो काम वो कर रहा है तो भूल जाएए दोस्तों अपने डर को, जो आपको आपका best देने के लिए रोकते हैं, तीन बाते जो आपको हमेशा याद रखनी है, पहली चीज़, death, हाँ दोस्तों, मौत किसी भी शन हमारी जिंदकी में आ जाती है, चाहे आप एक छोटे से अदने से कीड़े हैं, जो हमेशा याद रखिये दोस्तों, दूसरी बात, क्योंकि मौत कभी भी आ सकती है, तो हमें हमेशा ये याद रखना है, कि हमें हमेशा खुश रहना है, happiness, happiness without any reason, हमें छोटी छोटी बातों में खुश होना होगा, क्योंकि गुरवत्ता जिंदकी की खुशी से देखी जाती है, खुशी realization में हैं, ना कि किसी चीज के अंदर है, हमें हर वक्ष रहना है, हमें समझना होगा, कि जिंदकी का लक्ष जो है, और हर लक्ष का जो लक्ष है, वह सिर्फ शान्ती और खुशी है, तो इसको हमेशा अपने अंदर बरकरार रखना चाहिए, चाहे हम किसी भी परिस् में हूँ, तो हमेशा याद रखिए, खुशी और शान्ती, जिंदकी में सबसे महत्पूर है, तीसरी चीज जो आपको हमेशा याद रखनी है, वो है आपका purpose, हर एक इनसान किसी purpose के लिए बनाया गया है, हर एक इनसान के अंदर एक music भेता है, जिसे मरने से पहले पहले उस की एक strength है, जिसको उसको पूरी तरीके से express करना चाहिए, तो दोस्तों कभी ना भूले, अपना purpose, हमेशा याद रखें, अपना purpose, तो वापिस धोराएंगे, तीन चीजें जो आपको हमेशा भूल जानी चाहिए, पहली, कि किसी ने जो कुछ भी आपके साथ बुरा किया है, भूल जाईए, आपने जो दूसरों के साथ अच्छा किया है, उसको भूल जाईए, कोई भी डर, जो आपको डराता है, अपना बैस देने में, उसको भूल जाईए, तीन चीजें जो आपको हमेशा याद रखनी है, वह है कि आप किसी भी शण मर सकते हैं, दूसरी, क्योंक महत्पून बात जो आपको हमेशा याद रखनी है वो है आपका purpose मरने से पहले पहले क्या विरासत छोड़ के जाना चाहेंगे इस प्रश्ण को बार बार याद रखिए और अपनी हर एक सास को यूज करिए अपने टालेंट को एक्सप्रेस करने के लिए और लोगों की भलाई